नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गृह मंत्री अमित शाह किसानों से बातचीत करने को तैयार। सरकार ने दिल्ली कूच के लिए राजधानी के बॉर्डरों पर डेरा जमाए बैठे आंदोलनकारी किसानों से दिल्ली पुलिस द्वारा निर्धारित स्थान पर एकत्र होने का अनुरोध करते हुए कहा है कि किसानों के इस स्थान पर आते ही उनकी मांगों और समस्याओं पर उनके साथ बातचीत की जाएगी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किसान नेताओं से अपील की है कि उनके सीमाओं और राजधानी के बॉर्डरों पर एकत्र होने से आने जाने वाले लोगों तथा किसानों को भी असुविधा हो रही है। शाह ने कहा है कि सरकार किसानों की हर समस्या तथा मांग पर उनके साथ बातचीत करने के लिए तैयार है और कृषि मंत्री ने इनके लिए तीन दिसंबर की तारीख तय की है। 180 फ्लैट का आवंटन एक दिसंबर को। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बनहोर में बन रहे 180 फ्लैट का आवंटन एक दिसंबर को होगा। मोराबादी रांची यूनिवर्सिटी के दीक्षांत मंडल में दोपहर एक बजे से लाभुकों के बीच लॉटरी के माध्यम से फ्लैट आवंटित किए जाएँगे। बता दें, इसके लिए रांची नगर निगम द्वारा लाभुकों की सूची शनिवार को जारी की जाएगी। जारी सूची में जिन लाभुकों का नाम होगा, उन्हें ही लॉटरी में सम्मिलित किया जाएगा। ऑनलाइन क्लास के लिए शिक्षकों को 30 नवंबर से मिलेगी ट्रेनिंग। कोरोना काल में बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। वर्चुअल क्लासेस के लिए शिक्षकों को भी काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ी। इसे देखते हुए रांची जिला प्रशासन ने एमिटी यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर शिक्षकों का प्रशिक्षण कराने की व्यवस्था की है। जिला प्रशासन द्वारा नौवीं से बारहवीं कक्षाओं के शिक्षकों को 30 नवंबर से ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जाएगा। पीडीएस दुकानों में मिलेगा फोर्टिफाइड चावल। राज्य में जन वितरण प्रणाली की दुकानों में अब आयरन युक्त फोर्टिफाइड चावल मिलेगा। कुपोषण से लड़ने के लिए राज्य सरकार ने इस प्रक्रिया के तहत चावल सुदूर इलाकों तक पहुँचाने की योजना बनाई है। अभी आयरन युक्त फोर्टिफाइड चावल मुख्य रूप से राज्य के कुपोषण प्रभावित क्षेत्रों में बांटा जाएगा। बता दें, इस चावल को लोगों तक पहुँचाने के लिए पहले पायलट परियोजना शुरू की जाएगी। खाद्य आपूर्ति विभाग की ओर से शुरू की जा रही इस परियोजना के तहत सबसे पहले जमशेदपुर के धालभूमगढ़ और चाकुलिया प्रखंड में लोगों तक यह चावल पहुँचाया जाएगा। ऐप से पढ़ाई करेंगे नौवीं से बारहवीं तक के छात्र। तीन दिसंबर को मुख्यमंत्री करेंगे लोकार्पण। सरकारी स्कूलों के बच्चे अब लर्नेटिक्स ऐप से पढ़ाई करेंगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren तीन दिसंबर को इस ऐप का लोकार्पण करेंगे। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा तैयार इस ऐप में माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक कक्षाओं में अध्ययनरत बच्चों के लिए निःशुल्क ऑनलाइन क्लास की व्यवस्था है। बता दें, इसमें कक्षा नौवीं से बारहवीं से संबंधित ई कंटेंट, ई बुक आदि उपलब्ध है।
गरीबों को क्यों नहीं मिला अनाज? सीता सोरेन। झामुमो विधायक सीता सोरेन ने अपनी ही सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्विटर पर खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव से सवाल पूछा है कि केंद्र सरकार से मिला अनाज अभी तक जन वितरण प्रणाली की दुकानों पर क्यों नहीं पहुंच पाया है? क्या गोदामों में अनाज रखकर सरकार सड़ाना चाहती है? महीना खत्म होने में मात्र दो तीन दिन ही शेष रह गया है। जनता को इस बार केंद्र द्वारा जारी योजना का लाभ मिल पाएगा या नहीं? उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण काल में गरीब परिवारों को केंद्र द्वारा जारी फ्री राशन से संजीवनी की तरह सहायता पहुंच रही थी। सरना कोड को लेकर 6 दिसंबर को रेल रोड चक्का जाम। अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद केंद्रीय सरना समिति के प्रतिनिधि सरना कोड को लेकर 6 दिसंबर को रेल रोड चक्का जाम करने की तैयारी जोर शोर से कर रहे हैं। इसके तहत विभिन्न इलाकों में समिति द्वारा जनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है। कोरोना गाइडलाइन तोड़ने पर निगम भी वसूलेगा पच्चीस हजार रुपया तक जुर्माना। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर की आशंका को देखते हुए अब रांची नगर निगम ने भी सख्ती बरतने की तैयारी शुरू कर दी है। मेयर आशा लकड़ा ने कहा है कि जिन व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन पाया जाएगा, उन पर झारखंड नगर पालिका अधिनियम व डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। शनिवार को निगम की बैठक में उन्होंने कहा कि कोरोना की लड़ाई सबको मिलकर लड़नी है, इसलिए जो दुकानदार इनमें लापरवाही करेगा उन पर कार्रवाई होगी। मेयर ने कहा कि कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन पाए जाने पर पाँच हजार से लेकर पच्चीस हजार तक जुर्माना वसूला जाएगा। झारखंड पुलिस और जैप के सफल अभ्यर्थियों के द्वारा 30 नवंबर से अनिश्चितकालीन धरना। झारखंड पुलिस और जैप के सफल अभ्यर्थी अब 30 नवंबर से अनिश्चितकालीन धरना पर बैठने जा रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि सरकार हम लोगों की बात नहीं सुन रही है, सिर्फ आश्वासन दे रही है। सफल अभ्यर्थियों ने बताया कि जब तक सरकार उनकी मांगें पूरी नहीं कर देती है तब तक वे 30 नवंबर से अनिश्चितकालीन धरना पर रहेंगे। आपको बता दें कि झारखंड पुलिस और जैप पुलिस के सफल अभ्यर्थियों के द्वारा second list जारी करवाने को लेकर अनिश्चितकालीन धरना किया जा रहा है। किसानों को उचित दाम दिलाने को बनेगा चैम्बर ऑफ फार्मर्स। किसानों को बेहतर बाजार और उनके उत्पाद को उचित मूल्य दिलाने के लिए नई पहल की गई है। योजना के तहत किसानों के लिए चैम्बर ऑफ फार्मर्स का गठन किया जाएगा। इस प्लेटफॉर्म के तहत किसान अपनी समस्या भी रख सकेंगे। कृषि विभाग की ओर से चैम्बर ऑफ फार्मर्स खोलने को लेकर प्रस्ताव लगभग तैयार हो गया है। बता दें, बाजार में किसान फसल बेचते वक्त बिचौलियों के बीच फंस जाते हैं। बिचौलियों से छुटकारा दिलाने के लिए चैम्बर ऑफ फार्मर्स का गठन किया गया है।
ग्रामीण क्षेत्रों का विकास करना हमारा उद्देश्य, खूंटी डीसी। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने शनिवार को अड़की प्रखंड का दौरा किया। इस दौरान पुलिस अधीक्षक आशुतोष, अनुमंडल पदाधिकारी हेमंत एवं प्रखंड पदाधिकारी कुलदीप, अड़की प्रखंड के वरीय पदाधिकारी, अपर समाहर्ताएं, प्रखंड विकास पदाधिकारी आदि उपस्थित थे। भ्रमण के दौरान उपायुक्त ने कोचांग के ग्रामीण से सीधा संवाद किया। मौके पर ग्रामीणों द्वारा पंचायत के कमजारी क्षेत्र में दो चेक डैम एवं दो जलमीनार का निर्माण कराए जाने की मांग रखी। इस पर उपायुक्त ने त्वरित स्वीकृति देते हुए अधिकारियों को निर्देशित किया। चाईबासा में पुलिस और पीएलएफआई के दस्ते में मुठभेड़। पश्चिमी सिंहभूम जिले के बंदगांव थाना क्षेत्र के खांडा गांव के जंगल पहाड़ी क्षेत्र में पुलिस और पीएलएफआई उग्रवादी के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ में सुरक्षा बलों को भारी पड़ता देख उग्रवादी घने जंगल और पहाड़ी क्षेत्र का फायदा उठाकर भाग निकले। बता दें, मुठभेड़ बंद होने के बाद चलाए गए सर्च अभियान में बहुत सारे हथियार, मोबाइल, अन्य महत्वपूर्ण सामान बरामद किए गए। देश की अर्थव्यवस्था बेहतर स्थिति में नहीं, रामेश्वर। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा है कि सितंबर तिमाही के लिए जीडीपी के आंकड़े सामने आ चुके हैं। इस तिमाही में देश के इकोनॉमी का ग्रोथ रेट माइनस सात दशमलव पाँच फीसदी रहा। इससे पहले प्रथम तिमाही अप्रैल जून में भी देश का जीडीपी ग्रोथ रेट माइनस तेईस दशमलव नौ फीसदी रहा था और लगातार दूसरे दर में भी जीडीपी वृद्धि दर नकारात्मक रहने से यह साबित हो जाता है कि देश की अर्थव्यवस्था बेहतर स्थिति में नहीं है। लातेहार में पाँच डकैत गिरफ्तार। लातेहार पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले से पाँच डकैत को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, सभी छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले के रहने वाले हैं। इस संबंध में एसडीपीओ रतिभान सिंह ने बताया कि छत्तीसगढ़ के डकैत का गिरोह लातेहार जिला के महुआ टांड़ के इलाके में लूटपाट की घटना को अंजाम देते थे। ठंड को देखते हुए बंद पड़े रैन बसेरा खोले प्रशासन, संजय पोद्दार। श्री महावीर मंडल डोरंडा केंद्रीय समिति के अध्यक्ष संजय पोद्दार ने ठंड को देखते हुए रांची शहर में बंद पड़े रैन बसेरा को खोलने एवं कंबल का वितरण सुनिश्चित करने की मांग प्रशासन से की है। पोद्दार ने शनिवार को कहा कि इस बढ़ते हुए ठंड में रांची के अधिकांश रैन बसेरा में ताला लटका हुआ है या असामाजिक तत्वों का कब्जा है। रामगढ़ में बेघर को खोजो, आश्रय गृह भेजो अभियान शुरू। रामगढ़ जिले में ठंड का कहर बढ़ता देख ऐसे स्थिति में लोगों की सहायता के लिए नगर परिषद क्षेत्र में विशेष अभियान चलाया जा रहा है। बता दें, इस अभियान में बेघर को खोजो, आश्रय गृह भेजो मुहिम के तहत गरीब लोगों को आश्रय देने का काम शुरू कर दिया गया है। शुक्रवार की पूरी रात नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी सुरेश यादव के नेतृत्व में पूरी टीम क्षेत्र का दौरा किया।
ट्रेड लाइसेंस के बिना चल रहे दुकान होंगे सील। रांची नगर निगम क्षेत्र में बिना ट्रेड लाइसेंस के चल रही दुकानों पर अब निगम कार्रवाई करेगा। झारखंड नगर पालिका अधिनियम के तहत किसी भी तरह का व्यवसाय करने के लिए म्युनिसिपल ट्रेड लाइसेंस का होना अनिवार्य है, लेकिन कई लोग बिना ट्रेड लाइसेंस के ही दुकान प्रतिष्ठान चला रहे हैं। पाकुड़ और चतरा में डीएफओ के पदस्थापना के लिए जनहित याचिका दायर। Range forester officer Anil Kumar Singh ने झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल कर पाकुड़ और चतरा में डीएफओ के पदस्थापन की मांग की है। याचिका में कहा गया है कि पाकुड़ और चतरा में डीएफओ के पदस्थापन नहीं होने की वजह से वानिकी का काम करने वाले मजदूरों को भुगतान नहीं हो पा रहा है। कोयले का अवैध कारोबार, बिहार समेत चार राज्यों में सीबीआई की छापेमारी। झारखंड स्थित दो कोयला खदानों में कोयले के अवैध कारोबारी के मामले में सीबीआई ने बिहार सहित चार राज्यों पश्चिम बंगाल, झारखंड और उत्तर प्रदेश में शनिवार को छापेमारी की है। छापेमारी ईस्टर्न कोल फ़ील्ड लिमिटेड के दो जनरल मैनेजर, सीआईएसएफ के तीन सिक्योरिटी अधिकारी, रेल ऑफिसर्स के साथ कुछ निजी लोगों के ठिकानों सहित कुल 45 स्थानों पर की गई। बता दें, छापेमारी को लेकर सीबीआई द्वारा 45 टीमों का गठन किया गया। लालू यादव के मोबाइल पर बातचीत प्रकरण में जवानों की लापरवाही आई सामने। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव के मोबाइल पर बातचीत प्रकरण में पूरा ठीकरा रांची पुलिस पर फूट रहा है। बता दें, जेल प्रशासन ने अपनी जाँच रिपोर्ट रांची के उपायुक्त छवि रंजन को सौंप दी है। रिपोर्ट में रांची पुलिस के जवान और तैनात सुरक्षा अधिकारी कटघरे में नज़र आ रहे हैं। झारखंड में 209 संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से 24, देवघर ग्यारह, धनबाद छब्बीस, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम तैंतालीस, गढ़वा चार, गिरिडीह दो, गोड्डा तीन, हजारीबाग नौ, जामताड़ा आठ, खूंटी दो, लातेहार पाँच, लोहरदगा छः, पलामू चार, रामगढ़ दो, रांची पचास, साहिबगंज दो, सरायकेला खरसावां एक, सिमडेगा एक, पश्चिमी सिंहभूम से पाँच मिले हैं। बता दें, चतरा, गुमला, कोडरमा तथा पाकुड़ में कोई संक्रमित नहीं मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस इक्कीस सौ चौवन है। भारत में इकतालीस हज़ार चार सौ पैंसठ नए संक्रमित मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस चार लाख बावन हज़ार नौ सौ साठ है। बिना मास्क चलने वाले एक सौ उनासी लोगों का काटा गया चालान। रांची में कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए जारी दिशा निर्देश का उल्लंघन करने वाले के खिलाफ रांची जिला प्रशासन की ओर से लगातार कार्रवाई की जा रही है। बता दें, बिना हेलमेट और बिना मास्क के गाड़ी चलाने वाले के खिलाफ ट्रैफिक पुलिस कार्रवाई करते हुए जुर्माना वसूल रही है। चौथे दिन चलाए गए अभियान में रांची ट्रैफिक पुलिस द्वारा विभिन्न स्थानों पर कुल एक सौ उनासी लोगों का चालान काटा गया। इसमें नवासी हज़ार पाँच सौ रुपये की राशि का चालान जमा हुआ।
गिरिडीह से 24 गौवंशों के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। गौवंशों की तस्करी करने वाले दो आरोपी को गिरिडीह नगर थाना पुलिस ने 24 गौवंशों के साथ पकड़ा है। बताया गया है कि शनिवार को गुप्त सूचना के आधार पर शहर से एक मालवाहक वाहन में 24 गौवंशों को कुरैशी मोहल्ला पहुँचाया जा रहा था। इसी दौरान गुप्त सूचना के आधार पर थाना के एसआई कुजूर ने टाइगर जवानों के साथ जब्त किया। देवघर हवाई अड्डा निर्माण की समीक्षा बैठक हुई। उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री की अध्यक्षता में देवघर हवाई अड्डा के निर्माण कार्य प्रगति को लेकर समीक्षा बैठक की गई। बैठक में पिछले 24 नवंबर को आयोजित बैठक में दिए गए निर्देशों एवं इस संदर्भ में हुए कार्य प्रगति की समीक्षा की गई। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में अगले 48 घंटा में न्यूनतम तापमान गिर सकता है। अगले पाँच दिनों तक मौसम शुष्क ही रहेगा। मौसम केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार इस दौरान सुबह में कोहरा या धुंध रहेगा, इसके बाद आसमान साफ रहेगा। बता दें, शनिवार को राजधानी का अधिकतम तापमान करीब छः डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हुई। इस दौरान अधिकतम तापमान सत्ताईस डिग्री जबकि न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव छः डिग्री रहा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.